हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ सूजी का जालीदार स्पंजी टेस्टी फूला फूला और एकदम सॉफ्ट नाश्ता। और इसके साथ खाने के लिए बनाऊंगी मूंगफली की बहुत ही चटपटी चटनी। इसमें आपको इडली, चीला, पराठा तीनों का टेस्ट मिलेगा, लेकिन ये इडली से भी कम टाइम में बन जाता है और खाने में गजब का टेस्टी होता है। सिर्फ एक चम्मच तेल में आप ये ढेर सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर सकते हैं। जब भी रोटी या पराठा खाने का मन न करे तो आप ये नाश्ता झटपट बनाकर खा सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफिन में दे सकते हैं, सुबह शाम के नाश्ते में बनाकर खा सकते हैं। इसे बनाने में सिर्फ पाँच मिनट लगता है। जो लोग ज़्यादा तेल खाना पसंद नहीं करते हैं वे भी ये नाश्ता बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं झटपट बनने वाला सूजी का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। फ्रेंड्स, आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। suji ka Nashta बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लेंगे और इसमें दो कप सूजी डालेंगे और जिस कप से हमने सूजी डाला है उसी कप से आधा कप इसमें दही डालेंगे। इसके लिए आप खट्टी वाली दही यूज करें तो अच्छा रहेगा। और उसी कप से दो कप इसमें पानी डालेंगे, यानी जितना सूजी डालना है उतना ही पानी भी डालना है। तो डेढ़ कप पानी इसमें डाल देते हैं और आधा कप रख देते हैं, मिलाते समय डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी इसे हमें ज़्यादा फेंटना नहीं है, बस अच्छे से मिक्स करना है। जो आधा कप पानी बचा है इसे भी हम इसमें डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यानी टोटल इसमें मैंने दो कप पानी यूज किया है, दो कप सूजी के साथ। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब इसे इसी तरह से ढककर दस मिनट के लिए रख देते हैं। दस मिनट में सूजी अच्छे से फूल जाएगा। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, न तो ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा थिक है। तो अब इसे इसी तरह से ढककर रख देते हैं। तब तक इसके साथ खाने के लिए बना लेते हैं चटपटी सी चटनी। चटनी बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें दो हरा मिर्च डालेंगे, इसे तोड़कर इसमें डाल देते हैं। और ये चार से पाँच कलियाँ लहसुन का लिया है, इसे डाल देंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे और इसी के साथ मैंने दो टेबल स्पून मूंगफली लिया है, इसे मैंने पहले रोस्ट करके इसके छिलके निकाल दिए हैं।
इसे भी इसी में डाल देते हैं। और ये मैंने थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, इसे डालेंगे। अब इसमें जाएगा वन फोर चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। वन फोर चम्मच जीरा डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे पीसकर इसकी चटनी बना लेते हैं। अब चटनी बनकर रेडी हो गया है तो अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसे पीसकर मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसी में वन फोर चम्मच अमचूर पाउडर डाल देते हैं, इससे चटनी चटपटा बनेगा। आप इसे पीसते समय ही डाल दीजिएगा। अब इसे मिक्स कर लेंगे। अब चटनी बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। अब यहाँ पर सूजी को रखे हुए दस मिनट हो गया है और ये देखिए अब सूजी अच्छे से फूल गया है और ये फूल कर काफ़ी थिक भी हो गया है। तो बस अब ज़्यादा कुछ नहीं करना है। एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें सूजी के सारे पेस्ट डाल देते हैं।
अब इसमें वन टीस्पून नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। एक टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डालेंगे। इसमें वही ऑयल डालें जिसमें स्मेल ना हो। अब इसी के साथ इसमें जाएगा सबसे ज़रूरी चीज़, ये मैंने वन फोर चम्मच बेकिंग सोडा लिया है, यानी खाने वाला मीठा सोडा, इसे डाल देते हैं। अगर बेकिंग सोडा नहीं है तो आप इसमें बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन तब उसे इसका दुगना यानी हाफ टी स्पून डालिएगा तो सही रहेगा। अब इसे बंद करेंगे और इसे पीस लेते हैं। इसे दो तीन बार पल्स पर ग्राइंड कर लें तो इससे सूजी अच्छे से स्मूथ भी हो जाएगा और सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स भी हो जाएंगी। और ये देखिए, इसे मैंने दो तीन बार रुक रुक कर चला दिया था। अब ये अच्छे से पीस गया है और बिल्कुल स्मूथ हो गया है। तो अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब गैस पर तवा रखेंगे और तवा को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रखें तो सही रहेगा। अब एक इस तरह का छोटा कलछी लेंगे। इसके लिए आप कोई भी चम्मच या कलछी ले सकते हैं। इससे सारा नाश्ता बिल्कुल बराबर बनेगा। अब उसमें से एक कलछी भरकर बैटर लेंगे और इसे इस तरह से डाल देंगे। इसमें हमें ऑयल नहीं डालना है, क्योंकि मैंने पीसते समय ही एक टेबल स्पून ऑयल डाल दिया था, तो उसी ऑयल से सारे नाश्ता बनकर रेडी हो जाएंगे। और ये देखिए अभी अच्छे से फैल गया है। तो बस अब इसमें लीड लगाएंगे और इसे ढककर इसी तरह दो तीन मिनट छोड़ देंगे। गैस को लो फ्लेम पर रखेंगे जिससे ये धीरे धीरे अच्छे से पक जाए। इसे मैंने दो तीन मिनट तक कुक कर लिया है। तो अब इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। और ये देखिए इसके ऊपर कितना अच्छे से जाली पड़ गया है। तो अब इसे पलट देते हैं और इसे फिर से ढककर दो तीन मिनट तक छोड़ देंगे, जिससे ये दूसरी तरफ भी अच्छे से पक जाए। गैस को लो फ्लेम पर ही रखेंगे। दो मिनट हो गया है तो अब इसे भी चेक कर लेते हैं। और ये देखिए अब ये दूसरी तरफ भी अच्छे से पक गया है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसी में फिर से एक कलछी बैटर डाल देंगे और इसे अपने आप फैलने देते हैं। अब ये देखिए ये फैल गया है। तो अब इसे ढककर इसी तरह दो तीन मिनट फिर से छोड़ देते हैं। इसे मैंने तीन मिनट कुक कर लिया है। तो अब इसे फिर से खोलकर चेक कर लेते हैं और पलट देते हैं और इसे ढककर दो मिनट और छोड़ देते हैं। दो मिनट हो गया है तो अब इसे चेक कर लेते हैं। और ये देखिए अब ये दोनों तरफ अच्छे से पक गया है। ये बिल्कुल सॉफ्ट बना है और देखिए कितना अच्छे से जाली आ गया है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर लेते हैं।
अब सूजी का गर्मा गर्म स्नैक्स मूंगफली की चटनी के साथ सर्व के लिए रेडी है। ये बहुत ही सॉफ्ट, स्पंजी और जालीदार बना है और खाने में गजब का टेस्टी है। बिल्कुल इडली के टक्कर का है ये नाश्ता और इडली से भी कम टाइम में ये बन जाता है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करें और देखिए इसका टेस्ट कितना अच्छा लगता है। आप इसे बनाकर खाएं और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने इसे कैसे बनाया और ये स्नैक्स आपको खाने में कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you.